नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए कहे सोनालिका का डी आई सात सौ चौंतीस, जो कि एक चौंतीस से लेकर सैंतीस एच पी कैटेगरी के अंदर आने वाला ट्रैक्टर है। एक खास बात इस ट्रैक्टर के अंदर जो है वो मैं आपको बता देता हूँ, इस ट्रैक्टर के अंदर बहुत ही पावरफुल इंजन दिया हुआ है कंपनी ने, जिससे आप छोटे काम तो आसानी से कर ही सकते हैं, बड़े काम भी आप इस ट्रैक्टर से कर सकते हैं। बात करें ट्रैक्टर के आगे से तो आगे से कुछ इस प्रकार आपको ट्रैक्टर दिखाई देगा। कंपनी फिटेड जो है बम्पर आपको इस ट्रैक्टर के अंदर मिल जाएगा। एक्सल की बात करें तो सीधा एक्सल दिया हुआ है, बिल्कुल काफ़ी हैवी एक्सल दिया हुआ है। और एक और ख़ास बात, पावर स्टीयरिंग के अंदर आपको ट्रैक्टर मिल जाएगा, जिससे आप कटाई आसानी से कर सकते हैं। आगे वाले टायरों की बात करें तो आगे वाले छः सोलह के साइज में इस ट्रैक्टर के आपको आगे के टायर मिल जाएंगे। लाइट साइड में दी हुई है, आप लोग देख सकते हो। आगे आपको जो बोनट है वो आपका चाबी से खुलेगा। ये एक बहुत बढ़िया सिस्टम दिया हुआ है, आप अपने बोनट को लॉक भी रख सकते हैं। आगे नंबर प्लेट के लिए जो दिया हुआ है, आप अपने ट्रैक्टर की नंबर प्लेट लगा सकते हैं। साइड में आपको जो साइलेंसर के साइड में भी गार्ड दिए हुए, जिससे आप गलती से आपका हाथ वगैरह ना लगे ट्रैक्टर जब चलता है। और इसमें आपको एक डीजल फिल्टर मिल जाएगा, एक वाटर सेपरेटर मिल जाएगा, नीचे गेज का निशान दिया हुआ है, थ्री सिलेंडर के साथ दिया हुआ है ट्रैक्टर, और बोस कंपनी के लाइन पंप के साथ जो है इस ट्रैक्टर को दिया हुआ है। और साइड में होल दिए हुए, जैसे आप अपना अटैचमेंट कोई इम्प्लीमेंट अटैच करना चाहें तो वो भी आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने बंद कर सकते हो, जैसे आपका ट्रैक्टर लंबे समय तक खड़ा होता रहता है तो आप अपने डीजल की बंद कर सकते हो। और प्लेटफॉर्म की बात करें तो आप लोग देख सकते हो काफ़ी हैवी प्लेटफॉर्म ट्रैक्टर के अंदर आपको मिल जाएंगे। और पावर प्लस के नाम से जो है दिया हुआ है ट्रैक्टर। फ्यूल टैंक 45 से 50 लीटर के लगभग इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिल जाएगा। जो साइड के जो टायर की बात करें तो आप लोग देख सकते हो साइड में तेरह छः अट्ठाईस के लगभग इस ट्रैक्टर के आपको टायर मिल जाएंगे। पीछे से काफ़ी हैवी दिया हुआ है, एक रोड दी हुई है जो दोनों बम्परों के कम्बिनेशन के लिए दी हुई है। पीछे एक रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, जैसे आप रात में ड्राइविंग करते हैं तो उसके लिए पानी की बोतल भी आप रख सकते हो। और एक जो वॉल दिया हुआ है, जैसे आप अपनी लिफ्ट को सीट पे बैठ के आराम से ऊपर या नीचे कर सकते हो, तो इतनी कम एचपी कैटेगरी में आपको बहुत बढ़िया कंपनी ने फैसिलिटी दी हुई है, ये एक बहुत बड़ी बात है। थ्री जो है पिन सेंसिंग के साथ इसकी सेंसिंग दी हुई है और हिच जो है वो एडजस्टेबल हिच इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिल जाएगा। पीछे एक लाइट दी हुई है, जैसे आप रात को काम करते हैं तो यहाँ से आप अपनी लाइट जला सकते हैं। बात करते हैं ट्रैक्टर के गियर बॉक्स की, तो सेंट्रल गियर बॉक्स के साथ है ट्रैक्टर दिया है। ऊपर से आपको ट्रैक्टर कुछ इस प्रकार दिखाई देगा, बिल्कुल छोटा स्टीयरिंग दिया हुआ है, एक रबड़ दिया हुआ है जिससे आप एक हाथ से आराम से घुमा सकते हैं। मीटर आप देख सकते हैं काफ़ी डिजिटल जो है मीटर दिया हुआ है ट्रैक्टर के अंदर, जिसमें आप अपने आरपीएम वगैरह, फ्यूल, टेम्परेचर आदि सब देख सकते हैं।
आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स गियर के साथ जो है ट्रैक्टर आपको मिल जाएगा। काफ़ी समतल प्लेटफार्म दिया हुआ आप लोग देख सकते हो, हैवी प्लेटफार्म दिया हुआ है जिस पे आप आराम से लंबे समय तक ट्रैक्टर चलाते हैं तो पैर रख सकते हैं। और इस ट्रैक्टर के आप देख सकते हो ब्रेक जो दिए हुए हैं वो काफ़ी स्मूथ ब्रेक दिए हुए हैं। यहाँ लॉक सिस्टम दिया हुआ है जिससे आप अपने ट्रैक्टर को पार्किंग करोगे तो आप अपने लॉक कर सकते हो। साइड में एक टूल बॉक्स दिया है जिसमें आप अपने टूल्स वगैरह रख सकते हैं। पोजीशन और ड्राफ्ट लीवर जो है वो आप देख सकते हो 1800 के जी के लगभग इस ट्रैक्टर की आपको लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाएगी। और बैटरी बॉक्स है वो साइड में दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। और लिफ्ट का और पावर स्टेयरिंग का जो है फ़िल्टर दिया हुआ है। तो आपको यह ट्रैक्टर कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएँ।